एलो गाईज नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे कैसे अपने चेरा का गुरा चमकदार और सुन्दर बनाएं आज का दर फैसन का दर है तरहता हर बेक्ति सुन्दार्था की डॉर्ड में सामिल होना चाहता है वैसे तो सुन्दार्था का कोई पैमाना नहीं होता है लेकिन फिर भी कई बार सुन्दार्था को रंग से जोड़ दिया जाता है गुरा रंग दिखने में बहुत खुबसूरत लगता है वो हर बेक्ति को पार्सनलाइटी में चार चंद लगा देता है इसलिए गुरे बेक्ति को देखको लोग बहुत जल्दी परभावित हो जाते हैं रंग के वज़ा से बेक्ति का आत्म विश्वास भी कई बार बढ़ जाता है ज़िए यहीं वज़ा है कि हर बेक्ति आज की समय में अपना रंग गुरा और साफ चाहता है प्रन्तु आद्म निकता की दोड में परदूशन भ्राव वातावारों और गलत जीवन स्टैली के कारण लोगे की ताउचा का रंग सावला और काला पड़ जाता है अब तक आप तक लाते हैं जो आपके रंग करने में जूटे हैं और अब तक सफल नहीं हो पाएं तो निरास होने के जरूरत नहीं है क्योंकि आज हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे घरी रूपाय जिनका इस्तमाल करके आप बड़ी की फायतित तरिके से अपने घर में बैठे बैठे ही अपनी ताचा का रंग निखार सकेंगे वे भी किसी एलर्जिक रियक्शन के बीना तो देर किस बात के चलिए जानते हैं कौन्से टिप्स है जिसके मदस से आपने चेहरे को गुरा और श्रूंदर बना सकते हैं दोस्तों इस टिप्स के किसी वी परकाख्र साइडी फ्यापने और यह हंडेट पर्शन आपको कारगर और आपका चेहरा को साथ दिनका अंदर गुरा और चमकदार बना जाएगा बन जोले इन नीमीत गुर्य दिन करने से कष्रां अपका चंदर और और छो जाएगा यह बहुत ही चमतकारी और परवस्ताली है इसको करने से आपका चेहरा संदर आ कुरा हो है जाएगा दोस्तों अब चश्राइम नहीं कि आते मेंड चैनल को साथ्क्राइब जरूर करें य Reddit ऐसा हैं टिप्स हम आप तक लाते हैं टिप्स नमर टू दो चमच हल्दी में दो चमच संतरे का रस्त मिला कर चेहरे और करतन पर मले करने से आपका चेहरे दिन में बहुती खुड़ा और श्रुदर हो जाएगा यह 100% बहुती घरेरी और चमच दारी और वस्ताली नुसका जिसके किस भी प्रकाश्चाइडी फ्रकने दोस्ते में चनल को सिस्क्राइब नहीं किया है तो मैं चनल को सब्सक्राइब चरूर कर लि